Structure of pcl5। तो चलिए हम कैसे ड्रॉ करें structure of pcl5। तो सबसे पहले हम टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकालेंगे, और टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कैसे निकालेंगे, तो यहाँ देखिए नाइट्रोजन फास्फोरस ये मतलब ग्रुप 15 का है, तो इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होगा, 5, ठीक। और क्लोरीन है, क्लोरीन 17 ग्रुप का है, तो इसका टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वह कितना हो जाएगा, 7, और तो यहाँ 7 और इंटू 5 करना पड़ेगा, ठीक। तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहाँ कितना हो जाएगा, 40, ठीक। अब हम जानते हैं कि बॉन्ड पेयर निकालने के लिए इसमें कितना बॉन्ड पेयर होगा, तो इसके लिए हम अगर टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन 8 से बड़ा हो तो 8 से भाग दिया जाता है। तो चलिए 40 में अगर हम 8 से भाग दें तो 8 पंचे 40, 5 आएगा, ठीक। अब क्या करेंगे, तो यह बॉन्ड पेयर निकल गया। अगर कोई शेष बचे तो शेष में 2 से भाग देते हैं, लेकिन यहाँ लोन पेयर, लोन पेयर ये क्या है, L lone pair L P. तो यहाँ शेष अगर कोई नहीं बचा है, 0 है, तो 0 में 2 से भाग देंगे, मतलब लोन पेयर एक भी नहीं है, ठीक। और इलेक्ट्रॉन पेयर कैसे निकालेंगे, तो बॉन्ड पेयर और लोन पेयर दोनों का सम होता है इलेक्ट्रॉन पेयर। तो यहाँ 5 और 0 को जोड़ेंगे 5। और इस इलेक्ट्रॉन पेयर के आधार पर हम जो है hybridisation निकाल सकते हैं। तो यहाँ hybridisation कितना हो जाएगा, एस पी थ्री डी, ठीक। और एस पी थ्री डी इसका जो है वह ज्योमेट्री जो होता है वो होता है ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। इसका ज्योमेट्री क्या होता है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, ठीक। ये इसका ज्योमेट्री हो गया, ये क्या हो गया इसका ज्योमेट्री, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। चलिए अब structure हम खींचने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ हम ध्यान देंगे तो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल कैसे खींचे, तो फास्फोरस है, इसमें ऐसे लेते हैं, ये ट्राइगोनल टाइप का बना लेंगे और ऊपर एक पिरामिडल, ठीक। तो ये हो गया pcl5 का structure, C L, C L, C L, C L और सी एल, ठीक। आप इसको मिला देते ये ट्राइगोनल टाइप हो जाएगा, ठीक। और ये पी सी एल, इसे बोला जाता है इक्विटोरियल, इक्विटोरियल, इक्विटोरियल bond, और इसे बोला जाता है axial bond, axial, axial bond.
ठीक। और यह जो है इनके कारण रिपल्सन जो है वो इसको ज़्यादा मिलता है इनके तुलना में। देखिए एक्सियल बॉन्ड जो है वो ज़्यादा रिपल्सन जो है वह एक्सपीरियंस करेगा और इसलिए जो है वह एक्सियल बॉन्ड यहाँ जो है एक्सियल बॉन्ड वो जो है वह बड़ा होता है इक्विटोरियल बॉन्ड से, इक्विटोरियल बॉन्ड से। धन्यवाद।